नाम शामिल हैं।
रूस यूक्रेन विवाद में चीन की एंट्री हो गई है। तीसरे विश्व युद्ध की आहट के बीच रूस का दोस्त चीन खुलकर उसके समर्थन में उतर गया है। चीन ने रूस की सुरक्षा से जुड़ी उन मांगों को बिल्कुल वाजिब बताया जो कि उसने America और NATO के सामने रखी थी। दो दिन पहले America ने रूस की इन मांगों को ठुकरा दिया था, लेकिन जैसे ही यह खबर चीन को पता चली, उसके विदेश मंत्री ने America के विदेश मंत्री एंटनी ब्लिंकन को फोन किया, चेतावनी दी कि वो यूक्रेन पर रूस की मांगों को गंभीरता से ले। इतना ही नहीं, बातचीत में यूक्रेन बॉर्डर पर रूस के एक लाख से ज्यादा सैनिकों की तैनाती को भी चीन ने बिल्कुल सही माना है। और तो और उसने America को ही तिल का ताड़ ना बनाने की नसीहत दे दी।
अब तक तो यूक्रेन को लेकर America और रूस में ही तलवारें खिंची थी, लेकिन अब इस जंग की आहट में एक नए किरदार की एंट्री हो गई है। रूस के जिगरी दोस्त की एंट्री। भारत का पड़ोसी चीन खुलकर रूस के समर्थन में कूद गया है। समर्थन भी ऐसा कि चीन के विदेश मंत्री ने America के विदेश मंत्री एंटनी ब्लिंकन को फोन किया और रूस की सुरक्षा से जुड़ी उन मांगों को बिल्कुल वाजिब बताया जो कि उसने America और NATO के सामने रखी थी। इतना ही नहीं, यूक्रेन बॉर्डर पर रूस के एक लाख से ज्यादा सैनिकों की जिस तैनाती की वजह से पूरी दुनिया को तीसरा विश्व युद्ध छिड़ने का डर सता रहा है, चीन ने उसे भी बिल्कुल सही ठहराया। रूस के राष्ट्रपति Vladimir Putin पहले दिन से यह कहते आ रहे हैं कि रूस ने सिर्फ अपने सेल्फ डिफेंस यानी आत्मरक्षा के लिए पड़ोसी यूक्रेन की सीमा पर सैनिक लगाए हैं, क्योंकि America और NATO की सेना पूर्वी यूरोप में उसके पड़ोस तक आकर तन गई है और यूक्रेन को भी NATO में शामिल कराना चाहती है। America और उसके साथी देश रूस की दलील मानने को तैयार नहीं। वो NATO में शामिल होने या न होने के फैसले को यूक्रेन की मर्जी बता रहे हैं, लेकिन चीन का मानना है कि पुतिन के दावे में दम है, इसलिए उसके विदेश मंत्री ने फोन पर America को ही शांत रहने और बात का बतंगड़ न बनाने की नसीहत दे डाली। मतलब चीन ने सारा ठीकरा America और NATO पर फोड़ दिया और यह मान लिया कि यूक्रेन के मामले में रूस जो कर रहा है वो बिल्कुल ठीक कर रहा है। चीन ने तो America को यह भी कह दिया है कि उसे और उसके साथी देशों को अब शीत युद्ध यानी कोल्ड वॉर वाला अपना रवैया छोड़ देना चाहिए, क्योंकि NATO का विस्तार करके वो दुनिया को शीत युद्ध वाली ब्लॉक पॉलिटिक्स में ही बांट रहा है। इतना ही नहीं, चीन ने रूस के इस तर्क पर भी जोर दिया कि यूरोपीय महाद्वीप में देशों की सुरक्षा की एक ऐसी व्यवस्था बनाई जानी चाहिए जो कि संतुलित हो। मतलब कि साफ है, मतलब साफ है कि चीन का इशारा America और 30 देशों के सैन्य गठबंधन NATO के प्रभाव को खत्म करने की तरफ है। ये पहली बार है जब यूक्रेन विवाद में चीन खुलेआम रूस के साथ खड़ा हो गया। लेकिन इनसाइड स्टोरी तो यह तक बताती है कि इस रूस America और NATO के साथ चल रही अपनी बातचीत की एक-एक जानकारी पहले से ही चीन को रूस दे रहा था। मतलब चीन पिक्चर में भले अब दिखाओ, लेकिन यूक्रेन के मसले में वो पहले दिन से ही पूरी तरह रूस से जुड़ा हुआ था, उसके साथ था, उसे अंदर की सारी खबर थी, वो हालात पर अपनी नजर बनाए हुए था। लेकिन जैसे ही उसे पानी सिर के ऊपर से जाता दिखा, उसके विदेश मंत्री ने America के विदेश मंत्री को फोन घुमा दिया और चेतावनी दी कि वो यूक्रेन पर रूस की मांगों को हल्के में कतई न लें और उनका हल निकालने पर काम करें। चीन की इस कॉल की टाइमिंग बेहद अहम है। ये तब की गई जब कुछ घंटे पहले ही America ने रूस की सुरक्षा मांगों को मानने से इनकार कर दिया था। असल में रूस ने दिसंबर में यूक्रेन विवाद को सुलझाने के लिए America और NATO के सामने दो मुख्य मांगे रखी थी। पहली तो यह कि यूक्रेन को NATO का सदस्य बनने से बैन कर दिया जाए। दूसरी यह कि NATO रूस के पड़ोस यानी पूर्वी यूरोप से अपनी सेना और हथियारों की तैनाती हटा ले। लेकिन दो दिन पहले America और NATO ने रूस को लिखित जवाब भेजा और उसकी ये दोनों अहम मांगे ही ठुकरा दी। यूक्रेन के लिए चल रहे बवाल में अब तक पड़ोसी बेलारूस के अलावा कोई भी बड़ा देश रूस के हक में बोलने को तैयार नहीं था। लेकिन अब चीन के रूस के समर्थन में आने के बाद पूरा सीन ही पलट गया। मतलब अब अगर रूस ने यूक्रेन पर हमला किया और फिर America और रूस के बीच युद्ध छिड़ा तो चीन रूस को जिताने के लिए अपनी जान लगा देगा, और अगर चीन जंग में उलझा तो फिर यूरोप की आंच भारत तक भी आ सकती है। कूटनीति का सिद्धांत होता है दुश्मन का दुश्मन दोस्त, और रूस और चीन के रिश्ते तो काफी अच्छे दिख रहे हैं और दोनों का दुश्मन भी एक ही है, America. ऐसे में America को चेतावनी देकर चीन ने एक तीर से दो निशाने साधने की कोशिश की। एक तो उसने रूस का साथ देकर अपनी दोस्ती निभाई, दूसरा यह कि यूक्रेन विवाद के बहाने उसने ताइवान को लेकर भी अपना संदेश America तक पहुंचा दिया। अपने बगल में एक टापू पर बसे ताइवान को चीन अपना हिस्सा मानता है, बहत्तर साल से उस पर कब्जा जमाने का सपना देख रहा है। इसी वजह से रूस और चीन की स्थिति लगभग एक जैसी है। जैसे पुतिन यूक्रेन को रूस से अलग देश नहीं मानते, वैसे ही चीन भी ताइवान को अपने नक्शे में मिलाना चाहता है। चीन के राष्ट्रपति शी जिनपिंग तो खुलकर यह कह चुके हैं कि वो ताइवान को चीन में मिलाकर ही रहेंगे और अगर इसके लिए उंगली टेढ़ी भी करनी पड़ी तो वो चूकेंगे नहीं। यही वजह है कि बीते कुछ वक्त से चीन ने ताइवान पर दबाव बनाने के लिए अपनी तिकड़में भी बढ़ा दी हैं। पिछले साल तो उसने अपने रिकॉर्ड तोड़ रिकॉर्ड तोड़ जहाजों को ताइवान के एयर डिफेंस जोन में घुसा दिया था। बीते अक्टूबर में उसकी सेना के विमानों ने एक दिन में छप्पन बार ताइवान की हवाई सीमा में घुसपैठ की थी। ये चीन की ताइवान में अब तक की सबसे बड़ी घुसपैठ थी। वहीं बीते रविवार को उसकी वायुसेना के उनतालीस हवाई जहाज ताइवान के आसमान में दाखिल हुए थे। लेकिन ताइवान पर चढ़ाई के चीन के मिशन में America आड़े आता है। असल में America में एक कानून है जो कहता है कि ताइवान पर हमले की सूरत में America को उसकी मदद करनी होगी।
और पिछले साल राष्ट्रपति Joe Biden भी ये साफ कर चुके हैं कि अगर चीन ने ताइवान पर हमला किया तो America उसके साथ खड़ा होगा। इसी कारण लगे हाथ चीन के विदेश मंत्री ने फोन पर अमेरिकी विदेश मंत्री को ताइवान के मसले पर चेतावनी भी दे दी और दो टूक कहा कि वो आग से खेलना बंद कर दें। चीन ने यह भी कहा कि वो किसी भी देश के आंतरिक मामलों में बाहरी दखल के खिलाफ है। अब अगर यूक्रेन के मसले पर रूस का पलड़ा भारी हुआ तो फिर चीन के लिए भी ताइवान पर हमला करने का रास्ता साफ हो जाएगा। इसलिए चीन रूस के साथ खड़ा दिख रहा है, लेकिन चीन का सीधे तौर पर साथ मिलने से पहले ही रूस यूक्रेन के लिए एक ऐसा चक्रव्यूह बना रहा है जिसे वो भेद ही ना पाए। इसके लिए वो यूक्रेन के पास अपने जंगी जहाज और जेट तो तैनात किए हुए है ही, उसने इस इलाके में अपने इकलौती, इकलौते साथी और यूक्रेन के पड़ोसी बेलारूस में भी अपने S U thirty five fighter jet खड़े कर दिए हैं, ताकि यूक्रेन के सिर्फ पूर्व से ही नहीं बल्कि उत्तर से भी उस पर धावा बोला जा सके। इतना ही नहीं, रूस बेलारूस के पश्चिमी बॉर्डर पर उसके साथ ज्वाइंट मिलिट्री ड्रिल भी कर रहा है। ये कोई मामूली सैन्य अभ्यास नहीं है, बल्कि America और NATO को खुली चेतावनी है, क्योंकि जहां युद्ध अभ्यास चल रहा है वो इलाका NATO देशों लातविया, लिथुआनिया और पोलैंड के काफी करीब है। इसके साथ ही रूस यूक्रेन से लगे काले सागर में 20 से ज्यादा जंगी जहाज भी तैनात करके बैठा है। मतलब यह कि वो जल, थल और वायु हर मोर्चे पर यूक्रेन की घेरेबंदी कर चुका है। लेकिन रूस को जवाब देने के लिए America ने हेलीकॉप्टर और हवाई जहाज को मार गिराने वाली स्टिंगर मिसाइल और करीब 80 टन की 300 javelin anti tank missile Ukraine को भेज दी। जैवलिन पहले आसमान में करीब 500 फीट की ऊंचाई पर जाती है और फिर नीचे जमीन पर अपने टारगेट पर फटती है। इसी वजह से वो टैंकों का काल साबित होती है। अगर रूस ने यूक्रेन पर हमला किया तो javelin anti tank missile Ukraine के लिए ब्रह्मास्त्र साबित हो सकती है, क्योंकि वो रूस के टी सेवेंटी टू टैंक के चिथड़े उड़ाने का दम रखती है। सद्दाम हुसैन के वक्त इराक में छिड़ी जंग में जैवलिन एंटी टैंक मिसाइल रूस के टी सेवेंटी टू टैंक के खिलाफ अपनी ताकत दिखा भी चुकी है और रूस ने यूक्रेन के बॉर्डर पर T seventy two B tank ही तैनात किए हुए हैं। हालांकि तब से वो काफी अपग्रेड हो चुके हैं, लेकिन माना जा रहा है कि America की जैवलिन मिसाइल उन पर भारी पड़ सकती है।
यूपी के सीतापुर जिले की सिंधौली विधानसभा सीट से टिकट नहीं मिलने पर समाजवादी पार्टी के पूर्व विधायक मनीष तिवारी फूट फूट कर रोने लगे। पार्टी ने इस सीट से हरगोविंद भार्गव को उम्मीदवार बनाया, जिससे टिकट की उम्मीद लगाए मनीष रावत मायूस हो गए और जब वो लखनऊ से लौटकर सीतापुर में अपने समर्थकों के बीच पहुंचे तो अपने आंसू रोक नहीं पाए और फूट फूट कर रोने लगे। इस बीच उनके समर्थक लगातार उन्हें हौसला देने की कोशिश करते रहे, लेकिन मनीष रावत खुद को नहीं संभाल पाए।
आज पैसा जीत गया, हम लोग मेहनत हार गई।
वहीं पूर्व विधायक मनीष रावत का टिकट कटने से खफा समर्थकों ने उनसे सिधौली सीट से ही चुनाव लड़ने की अपील की।
की जनता ने ठाना है।
जिसके बाद मनीष रावत ने भी चुनाव लड़ने का फैसला अपने समर्थकों और सिधौली की जनता पर छोड़ दिया।
यूपी के पूर्व सीएम अखिलेश यादव ने बीजेपी पर दिल्ली में अपने हेलीकॉप्टर को रोकने का आरोप लगाया। अखिलेश यादव को मुजफ्फरनगर जाना था, जिसके लिए वो पहले दिल्ली पहुँचे, लेकिन वहाँ से उन्होंने एक ट्वीट कर यह आरोप लगाया कि बीजेपी ने उनके हेलीकॉप्टर को उड़ान भरने से रोक दिया। उन्होंने यह भी आरोप लगाया कि वहीं से बीजेपी के एक नेता के हेलीकॉप्टर को उड़ान भरने की इजाजत दी गई। थोड़ी देर बाद अखिलेश यादव ने एक और ट्वीट किया और बीजेपी पर सत्ता के दुरुपयोग का आरोप लगा दिया। हालाँकि उसी ट्वीट में उन्होंने अपने हेलीकॉप्टर के उड़ान भरने की जानकारी भी दी।
मैं धन्यवाद देता हूँ जिसकी भी कृपा से मैं आपके पास पहुँचा हूँ।
अखिलेश यादव के आरोपों पर बीजेपी नेता अमित मालवीय ने पलटवार किया। उन्होंने ट्वीट कर अखिलेश के आरोपों को हार से पहले की बौखलाहट बता दिया।
आप टेक्निकल चीज पर भी पॉलिटिकल पाखंड करेंगे। अब अभी कल को कहेंगे कि हमारी साइकिल पंचर हो गई, वो भी बीजेपी जिम्मेदार है।
वहीं सरकारी सूत्रों ने भी हेलीकॉप्टर को रोकने के अखिलेश यादव के आरोपों को गलत बताया और दावा किया कि कमर्शियल फ्लाइट को उड़ान भरने में हमेशा प्राथमिकता दी जाती है। सरकारी सूत्रों के मुताबिक अखिलेश के हेलीकॉप्टर को ईंधन भरने के लिए रोका गया था, जिसके बाद उसे तुरंत ही उड़ान भरने की इजाजत दे दी गई।
मध्य प्रदेश के देवास में प्रशासन ने सट्टे का कारोबार करने के आरोपी के अवैध निर्माण को बुलडोजर चलवाकर जमींदोज कर दिया। राज्य में प्रशासन की ओर से ऐसे अपराधियों के अवैध निर्माणों के खिलाफ कार्रवाई की मुहिम चलाई जा रही है। इसी के तहत प्रशासन की टीम पूरी तैयारी के साथ शुक्रवारिया हाट बाजार इलाके में पहुँची और सलीम सरदार नाम के एक आरोपी के अवैध निर्माण को ध्वस्त कर दिया, जिसके लिए वहाँ खुदाई में इस्तेमाल होने वाली मशीन लाई गई और मशीन की मदद से अवैध निर्माण की दीवार को ढहा दिया गया। प्रशासन ने आगे भी बदमाशों के अवैध निर्माण पर कार्रवाई जारी रखने की बात कही।
जो भी आपराधिक तत्व होंगे, गुंडा तत्व होंगे, बदमाश तत्व होंगे, उनके खिलाफ सख्त कार्रवाई जारी रहेगी।
प्रशासन के इस एक्शन के बीच वहाँ लोगों की भीड़ जुट गई, जिसको देखते हुए वहाँ पुलिस के जवानों को तैनात कर दिया गया ताकि किसी भी तरह के हालात से निपटा जा सके।
उत्तर प्रदेश कांग्रेस के पूर्व अध्यक्ष और अभिनेता राज बब्बर पार्टी छोड़कर समाजवादी पार्टी में जा सकते हैं। कांग्रेस में आने से पहले भी राज बब्बर समाजवादी पार्टी में ही थे, जिनके कांग्रेस छोड़ने का इशारा किया समाजवादी पार्टी के प्रवक्ता फखरुल चाँद हसन ने। न्यूज 18 से बातचीत में उन्होंने दावा किया कि उनकी पार्टी लगातार राज बब्बर के संपर्क में है और वो जल्द ही समाजवादी पार्टी में शामिल हो सकते हैं।
उनसे बातचीत हुई है जो सकारात्मक है, जो जो कांग्रेस में गए थे, अब वो समाजवादी पार्टी में आ रहे हैं, अपने घर वापस आ रहे हैं।
यही नहीं, फखरुल चाँद हसन ने यह दावा भी किया कि राज बब्बर ही नहीं बल्कि दूसरी पार्टियों के कई और नेता समाजवादी पार्टी में शामिल होने के लिए तैयार हैं। लेकिन राज बब्बर का कांग्रेस छोड़कर जाना पार्टी के लिए एक और झटका हो सकता है, क्योंकि वो पिछले 14 साल से कांग्रेस से जुड़े रहे हैं। हालाँकि उन्होंने अपने राजनीतिक करियर की शुरुआत जनता दल से की और बाद में वो समाजवादी पार्टी में शामिल हो गए थे।
उन्नीस सौ चौरानवे में समाजवादी पार्टी ने राज बब्बर को राज्यसभा भेजा था और 2004 में वो समाजवादी पार्टी के टिकट पर ही जीतकर पहली बार लोकसभा पहुँचे थे। लेकिन 2006 में उन्होंने समाजवादी पार्टी छोड़ दी थी और इसके दो साल बाद यानी 2008 में वो कांग्रेस में शामिल हो गए थे। 2009 के लोकसभा उपचुनाव में उन्होंने कांग्रेस के टिकट पर फिरोजाबाद सीट से अखिलेश यादव की पत्नी डिंपल यादव को हराया था। इसके बाद 2016 में कांग्रेस ने राज बब्बर को यूपी कांग्रेस का अध्यक्ष बना दिया था, जिस पर वो 2000 जिस पद पर वो 2019 तक रहे थे। गोवा में टीएमसी नेता लुइजिनो फलेरो चुनाव नहीं लड़ेंगे। गोवा में टीएमसी नेता लुइजिनो फलेरो ने विधानसभा चुनाव लड़ने से इनकार कर दिया और अपना टिकट पार्टी को लौटा दिया। लुइजिनो ने दलील दी कि उन्होंने युवाओं को मौका देने के लिए ऐसा किया। स्पेन के टेनिस खिलाड़ी राफेल नडाल जीत के साथ ऑस्ट्रेलियन ओपन के फाइनल में पहुँच गए। उन्होंने सेमीफाइनल मुकाबले में इटली के मत्तेओ बेरेटिनी के खिलाफ 6-3, 6-3, 3-6 और 6-3 से जीत हासिल की। बजट सत्र से पहले कांग्रेस नेताओं की एक वर्चुअल बैठक हुई। इसमें फैसला लिया गया कि पार्टी संसद में चीन सीमा विवाद और किसानों का मुद्दा उठाएगी। इसके अलावा कोरोना प्रभावितों के लिए कांग्रेस राहत पैकेज की मांग भी करेगी। केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री मनसुख मांडविया ने बताया कि देश में 19 दिनों में एक करोड़ प्रिकॉशन डोज लगाई गई।
के पीलीभीत से हैरान करने वाली तस्वीर सामने आई। वहाँ एक गाड़ी से टक्कर होने पर गुस्साए पुलिस वालों ने उस कार में बैठे लोगों की जमकर पिटाई कर दी। यह घटना उस वक्त हुई जब वो कार बरेली से पीलीभीत की तरफ आ रही थी, तभी टनकपुर हाईवे पर वो पुलिस की गाड़ी से टकरा गई।
जिस पर पुलिस वाले भड़क गए और उन्होंने कार में सवार दोनों लोगों की बीच सड़क पर ही पिटाई कर दी। इस मारपीट का वीडियो वहाँ मौजूद किसी शख्स ने अपने मोबाइल में रिकॉर्ड कर लिया, जिसमें कुछ जवान जल निगम के कर्मचारियों पर थप्पड़ बरसाते दिखाई दिए।
सर गाड़ी हमारी जो है ठुक गई थी सर, फिर हमें मारा उन्होंने खींच के सर।
इस दौरान एक जवान उन्हें डंडे से भी पीटता नजर आया। वहीं कुछ जवान तो उनमें एक आदमी को जमीन पर गिराकर पीटते दिखाई दिए। इस बीच वहाँ लोगों की भीड़ भी जमा हो गई, लेकिन किसी ने भी पुलिस वालों को रोकने या समझाने की हिम्मत नहीं जुटाई। उत्तर प्रदेश की हसनपुर विधानसभा सीट से समाजवादी पार्टी के उम्मीदवार मुखिया गुर्जर के विवादास्पद बयान पर बीजेपी महिला मोर्चा ने पलटवार कर दिया। एक दिन पहले मुखिया गुर्जर का वीडियो बीजेपी नेता शलभमणि त्रिपाठी ने सोशल मीडिया पर शेयर किया था, जिसमें वो हसनपुर के मौजूदा बीजेपी विधायक की संपत्ति लूटने की बात करते नजर आए थे। जिसके बाद बीजेपी महिला मोर्चा की कार्यकर्ताओं ने मुखिया गुर्जर पर हमला बोल दिया। साथ ही उन्होंने महिलाओं की सुरक्षा का मुद्दा उठाकर समाजवादी पार्टी को भी निशाने पर ले लिया।
जो महिला सुरक्षित है वो बीजेपी में सुरक्षित है। हम किसी अन्य को नहीं जानते।
इस मुद्दे पर सियासी हंगामा बढ़ता देख समाजवादी पार्टी के उम्मीदवार मुखिया गुर्जर ने अपने विवादास्पद बयान पर सफाई दी।
मैंने कोई संपत्ति लूटने की नहीं की। मैंने ये कहा था कि यहाँ का विधायक वो लूट खसोट में लगा हुआ है, तो तुम्हें उससे जो है छुटकारा दिलवाऊँगा।
हालाँकि उस बयान के लिए उन पर केस दर्ज हो चुका है।